Hello friends, Hema kitchen food में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही डिलीशियस मज़ेदार मसाला पनीर। तो फ्रेंड्स, चलिए यहाँ पर हम मसाला पनीर बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर 250 ग्राम के लगभग पनीर लिया है और पनीर को मैंने यहाँ पर छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में हम यहाँ पर ऑयल डालेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ऑयल लिया है क्योंकि यहाँ पर हम सबसे पहले प्याज को फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर तीन बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं और प्याज को मैंने यहाँ पर बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया है। और फ्रेंड्स, अब मैंने यहाँ पर दो इंच अदरक लिया है। अदरक को भी हम यहाँ पर प्याज के साथ ही फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, प्याज को फ्राई करने से हमारा जो पनीर है वो काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस बनेगा। और फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर हमने फाइनली प्याज को अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो फ्रेंड्स, चलिए अब हम यहाँ पर प्याज को उतार लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर फाइनली प्याज को अच्छे से ठंडा कर लिया है। अब हम यहाँ पर प्याज का पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर फाइनली प्याज और अदरक का यहाँ पर पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। और फ्रेंड्स, अब मैंने यहाँ पर तीन बड़े साइज़ के टमाटर लिया है। टमाटर का भी हम यहाँ पर पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फाइनली मैंने यहाँ पर टमाटर का पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स, चलिए अब हम यहाँ पर पनीर बनाने के प्रोसेस पे चलते हैं। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पर वही तेल यूज़ कर रहे हैं। और फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यहाँ पर बड़ी इलायची एक यहाँ पर हम तोड़ कर डालेंगे और साथ में हम यहाँ पर डाल रहे हैं एक दालचीनी का टुकड़ा। एक यहाँ पर डालेंगे तेज़पत्ता, एक छोटा चम्मच हम यहाँ पर डाल रहे हैं जीरा। और फ्रेंड्स, फाइनली हम यहाँ पर सभी मसालों को हल्का सा यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, ये तीखी नहीं होती है। और एक छोटा चम्मच हम यहाँ पर डाल रहे हैं हल्दी पाउडर। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर फाइनली सभी मसालों को यहाँ पर हल्का सा फ्राई करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे ही हमारे यहाँ पर मसाले फ्राई हो जाते हैं तभी हम यहाँ पर टमाटर का जो हमने पेस्ट बनाकर तैयार किया था वो हम यहाँ पर डाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट के लिए हम यहाँ पर टमाटर को अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही हमारे यहाँ पर टमाटर अच्छे से पक जाते हैं तभी हम यहाँ पर जो हमने प्याज और यहाँ पर अदरक का पेस्ट बनाकर तैयार किया था वो हम यहाँ पर डालेंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पर हम प्याज को भी टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ पर हम उसको एक से दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो ग्रेवी है वो यहाँ पर अच्छे से पक चुकी है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम यहाँ पर कुछ मसाले इसके अंदर ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच हमने यहाँ पर लिया है गरम मसाला और एक छोटा चम्मच हम यहाँ पर ले रहे हैं लाल मिर्च पाउडर। और फ्रेंड्स अब हम यहाँ पर फाइनली सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम मसालों को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स फाइनली हमने यहाँ पर मसालों को अच्छे से पका लिया है और फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर गैस को ऑफ़ कर दिया है और यहाँ पर हमने ग्रेवी को भी ठंडा कर लिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम ग्रेवी को ठंडा करके ही इसमें यहाँ पर हम दही डालेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने पाँच से छः चम्मच यहाँ पर दही लिया है और फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी दही फटे ना, इसलिए हम यहाँ पर ग्रेवी को ठंडा करने के बाद ही दही को ऐड करेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे दही को। तो देखिए फ्रेंड्स अब हम यहाँ पर पानी डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर एक कप पानी लिया है। अगर आप ज़्यादा करी बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ज़्यादा पानी डाल सकती हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप इसको पुलाव के साथ बनाना चाहती हैं तो आप यहाँ पर ज़्यादा पानी डाल सकती हैं। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर एक कप के लगभग यहाँ पर पानी डाला है। और फ्रेंड्स अब हम यहाँ पर डाल लेंगे नमक स्वाद अनुसार। और अब हम यहाँ पर इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर फाइनली सभी ग्रेवी को अच्छे से यहाँ पर पका लिया है। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर पनीर को भी डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर कच्चा पनीर लिया है। अगर यहाँ पर आपको फ्राई करके आप डालना चाहती है पनीर को तो आप यहाँ पर डाल सकती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर फाइनली पनीर को डाल लिया है और फ्रेंड्स, यहाँ पर हम ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर देंगे पनीर को। और फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं दो हरी मिर्च। तो फ्रेंड्स, इससे हमारा जो पनीर है वो देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा। और फ्रेंड्स, यहाँ यहाँ पर हम गैस को ऑफ़ करने से पहले सबसे यहाँ पर हम डाल देते हैं एक यहाँ पर मैंने मक्खन की टिक्की डाली है। और फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से ढककर मसाला पनीर को पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर दो से तीन मिनट हो चुकी है और हमारा यहाँ पर मसाला पनीर अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया हमारे यहाँ पर ग्रेवी बनके तैयार हुई है, कितना डिलीशियस सा हमारा यहाँ पर मसाला पनीर बनके तैयार हुआ है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर फाइनली गैस को ऑफ़ कर दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, देखने में भी कितना ज़्यादा यहाँ पर डिलीशियस लग रहा है हमारा मसाला पनीर। तो फ्रेंड्स, चलिए यहाँ पर हम पनीर को सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप इसमें प्याज को फ्राई करके डालेंगे, इससे हमारा जो मसाला पनीर है वो काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस बनेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर फाइनली मसाला पनीर को सर्व कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।